नमस्कार, जय जगन्नाथ। आज मैं momos बनाऊंगी, आपको दिखाऊंगी। आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए शुरू करते हैं। पहले देखिए मैंने momos के लिए क्या-क्या सब्जी लिया हूँ। पत्ता गोभी, गाजर, प्याज, हरी मिर्ची, लहसुन, सोयाबीन। पत्ता गोभी को पहले मैंने ऐसे चपर में चॉपिंग कर दिया है। फिर मैंने कढ़ाई गरम करके तेल डाल के उसके बाद उसमें लहसुन और हरी मिर्ची डाल दिया है। लहसुन हरी मिर्ची डालने के बाद प्याज और पत्ता गोभी गाजर उसको भी डाल दिया है। जो सोयाबीन होता है ना, सोयाबीन को भी चॉपिंग करके डाल दिया है। फिर देखिए देखिए अच्छे से भून लिया है। फिर इसके बाद उसमें थोड़ा नमक डाल दिया है, नमक और सोया सॉस। सोया सॉस डालने के बाद ना अच्छे से इसको भून लिया हूँ। फिर देखिए इसमें जो है ना चिल्ली फ्लेक्स होता है ना, उसको भी डाले हूँ दो चम्मच, छोटे चम्मच में डाली हूँ। आप भी अपने सब्जी के हिसाब से डालना, आपको कितना तीखा पसंद है। अजीनोमोटो नहीं डाला है। फिर देखिए फिर इसके बाद मैंने मैदा लिया है। मैदा को नमक डाल के और पानी डाल के आटा गूंदने जैसा गूंद लिया है। देखिए।
देखिए आटा गूंदने जैसा गूंदने के बाद ना मैंने इसे रोटी जैसे बना दिया। और ग्लास में इसे प्रेस कर दिया। पर ग्लास में ना मेरा छोटा छोटा बना, इसलिए मैंने मग में प्रेस किया। मग में प्रेस करने के बाद उसमें जो मसाला बनाई थी सब्जी का, उसमें इसे डाल के साइड में प्रेस कर दिया ताकि सब्जी बाहर ना निकले। फिर मैंने क्या किया, बड़ा बर्तन में पानी लिया। पानी गर्म होने के बाद आपके पास बर्तन में होल वाला बर्तन होता है ना, उसमें आप जो जो बनाए हो Momos इसमें रख दीजिए। रखने के बाद ना उसके ऊपर रख दिया और ढक दिया। ढकने के बाद 20 से 25 मिनट मैंने गैस मीडियम में रखी थी। मीडियम में रखने के बाद देखिए ये हमारा Momos बन गया। और बहुत टेस्टी बना है, पता है। और प्लीज़ आप घर में बनाइए, बाहर का मत खाइए। और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye friends.